हेलो एंड नमस्कार। तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं python के if else statement के बारे में। तो आज हम बेसिकली स्टार्ट कर रहे हैं कंडीशनल स्टेटमेंट्स, ठीक है, कि कंडीशनल स्टेटमेंट्स होते कैसे हैं, कैसे हम python में कंडीशनल्स को यूज़ करते हैं। ओके, तो सबसे पहला जो हमारा कंडीशनल स्टेटमेंट है that is the if else statement. तो if else statement क्या है, आइए उसके बारे में समझते हैं। तो Python if else statement is use for decision making operation, ठीक है। हम Python if else statement का यूज़ किस लिए करते हैं, डिसीजन मेकिंग के लिए, ठीक है, डिसीजन मेकिंग ऑपरेशंस के लिए। It contains a body of code which runs only when the condition is given in the if statement is true, यानी कि अगर if statement में कोई कंडीशन दिया हुआ है, ठीक है, और वो ट्रू है तभी वो रन होगा। If the condition is false, अगर कंडीशन क्या है फॉल्स है, then optional else statement run, यानी कि हमारे पास दो कंडीशन होती है, एक if और एक else, ठीक है। तो अगर if वाली कंडीशन के अंदर कोई कंडीशन जो हम लिख रहे हैं वो अगर ट्रू है तब इसके अंदर की कंडीशन चलती है, नहीं तो फिर क्या करते हैं, अगर ये कंडीशन फॉल्स होती है तो else के अंदर वाली ब्लॉक चलती है, ठीक है। When you want to justify one condition while other condition is not true then you use Python if else condition, यानी कि हम जब, हमें जब कंडीशनल की जरूरत होती है, ठीक है, तब हम क्या करते हैं बेसिकली इसका यूज करते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं if else statement का सिंटैक्स क्या होता है python में। python में हर एक चीज़ का सिंटैक्स होता है। तो if else conditional का सिंटैक्स क्या है कि if के साथ expression, expression is basically what, ये हमारा कंडीशन होगा, ठीक है, ये हमारा क्या होगा कंडीशन जिसको हम चेक करेंगे, ठीक है। अगर if expression, अगर एक्सप्रेशन है तो उसके अंदर क्या होगा, एक स्टेटमेंट होगा, फिर क्या होगा else होगा, else के अंदर भी क्या होगा एक स्टेटमेंट होगा, ठीक है। ये हमारा सिंटैक्स है कि if के साथ एक क्या होगा कंडीशन होगा, ठीक है, कंडीशन के अंदर क्या होगा एक स्टेटमेंट होगा, ठीक है, और क्या होगा फिर else होगा, else के अंदर भी क्या होगा एक स्टेटमेंट होगा, ठीक है। तो ऐसे हमारा python में ये सिंटैक्स है इसका, ठीक है। आगे बात करते हैं, जैसे कि ये, ये फ्लो चार्ट देखो, ठीक है, इस फ्लो चार्ट में क्या है, हम देख रहे हैं क्या कि हमारा जो प्रोग्राम है बेसिकली क्या होगा स्टार्ट होगा, ठीक है। स्टार्ट होने के बाद वो क्या करेगा, जैसे स्टार्ट, तो स्टार्ट हमारा क्या है if, राइट, if हमारा स्टार्टिंग है, ठीक है। if के साथ क्या होगा एक कंडीशनल होगा, एक क्या होगा हमारे पास कंडीशन होगा, राइट। तो कंडीशन को क्या करेगा आगे जाएगा, कंडीशन चेक करेगा, ठीक है, कंडीशन चेक करेगा और चेक करेगा कि कंडीशन क्या है, ट्रू है या नहीं, ठीक है। अगर कंडीशन ट्रू है तो ये क्या करेगा इस साइड जाएगा, that is a yes, condition is true, ठीक है। और कंडीशन ट्रू होगा तो फिर यस के अंदर जो भी कोड जो हमने स्टेटमेंट लिख रखी है उसको एग्जीक्यूट कर देगा, ठीक है, और हमें क्या कर देगा रिटर्न कर देगा हमारा जो भी आउटपुट है, ठीक है। अब अगर वो कंडीशन क्या है नो है, अगर वो कंडीशन क्या है, नो है, तो वो नो वाले ब्लॉक के अंदर का जो कोड है उसको एग्जीक्यूट करेगा और वहाँ से हमें आउटपुट देगा, ठीक है। तो ये हमारा बेसिकली if else का वर्किंग प्रोसेस है कि क्या इफ के साथ अगर जो कंडीशन है वो ट्रू है, ठीक है, वो ट्रू है तो इसके अंदर जो भी स्टेटमेंट हमने लिखा है, जो भी कोड हमने लिखा है एग्जीक्यूट करने के लिए, वो एग्जीक्यूट करेगा। नहीं तो अगर ये कंडीशन क्या है, ये वाला कंडीशन अगर फॉल्स है तो else कंडीशन चलेगा, else के अंदर जो हमने स्टेटमेंट लिख रखा होगा वो रन करेगा, ठीक है। तो ऐसे करके if else condition चलता है। आगे देखते हैं, जैसे कि जैसे कि ये कोड है, ठीक है, ये कोड है, ये क्या कह रहा है कि इफ, जैसे ए और बी हमारा दो वेरिएबल है, ठीक है, हमने वेरिएबल्स वगैरह के बारे में पढ़ रखा है, तो if A A is this and B is this, ठीक है, ये दे रखा है कि ए नाम का एक वेरिएबल है, ठीक है, ए वेरिएबल है जो बेसिकली थर्टी थ्री है एंड बी वेरिएबल है जो टू हंड्रेड है, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, कंडीशन चेक कर रहे हैं। इफ एक हमने कंडीशन दिया B is greater than A, हमने कंडीशन दिया B is greater than A, तो बी अगर ग्रेटर है किससे, ए से, जो कि इस केस में है बिल्कुल दो सौ तो थर्टी थ्री से ग्रेटर है, राइट। तो ये कंडीशन क्या है, ये कंडीशन हमारा ट्रू हुआ, ट्रू हुआ तो ट्रू हुआ तो इसके अंदर स्टेटमेंट, जो भी स्टेटमेंट होगा वो रन करेगा। तो अगर ये कंडीशन ट्रू हुआ तो रन क्या करेगा, print B is greater than A, जो कि हमें आउटपुट में यहाँ दिख रहा है, ठीक है। तो ऐसे ही हम इफ कंडीशन लिखते हैं, ठीक है। अब इफ कंडीशन में कुछ चीज़ें ध्यान देना है, जो कि है इंडेंटेशन। जो बात करते हैं इंडेंटेशन का ध्यान देना। इंडेंटेशन याद हो हमने शुरू में डिस्कस करते हैं इंडेंटेशन क्या होता है। python हमारा किस पे काम करता है, इंडेंटेशन पे। बाकी सारे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, कुछ प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में क्या होता है, करली ब्रेसेस का यूज़ होता है सेंटेंस के ओपनिंग एंड क्लोजिंग के लिए, बट python में क्या यूज़ होता है, इंडेक्स का। तो इंडेक्स का जो स्टार्टिंग हमारा जहाँ से स्टार्ट होता है बेसिकली वो if else condition से ही स्टार्ट होता है, ठीक है। यानी कि इफ कंडीशन के साथ ही हम क्या करते हैं, इंडेंटेशन का यूज़ करते हैं, इफ एंड मतलब इफ से हम स्टार्ट करते हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ एक कोड है, ये कोड देख रहे हैं, तो यहाँ पे क्या है, A is thirty three hundred, B is, तो if B is greater than A print लिख दिया हमने, ठीक है। तो यहाँ पे हमें एरर मिलेगा, you will get an error. वो एरर क्यों मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे जस्ट यहाँ पे ये स्टार्टिंग यहाँ पे इंडेंट नहीं करा हमने, तो इससे हमें पता नहीं चल रहा है कि जो अगर ये कंडीशन, अगर इफ वाला कंडीशन ट्रू है तो उसके अंदर का स्टेटमेंट क्या है हमें पता ही नहीं है। क्यों? क्योंकि ये तो बाहर है, ठीक है, ये हम बाहर लिख रखा है क्योंकि हमने इंडेंट नहीं करा। इंडेंट से ही हमें पता चलता है कि कौन सा लाइन जो है किस लाइन के अंदर है। तो ये हमें क्या देगा, ये एरर देगा, ये क्या देगा, ये एरर देगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पे देख सकते हैं कि ए है, बी है और इफ स्टेटमेंट है, इसके अंदर हमने इंडेंट कर रखा है। यहाँ पे ये, ये जो है यहाँ पे हमने स्पेस दे रखा है, दैट इज द इंडेंटेशन, है ना, दो डॉट इंडेंटेशन होता है हमारे पास, दो स्पेसेस छोड़ता है, ठीक है। और उसके अंदर प्रिंट, तो हमें ये साफ पता चला है कि अगर ये कंडीशनल है तो इसके अंदर का ये स्टेटमेंट है, ये कंडीशन है और इसके अंदर का ये स्टेटमेंट है, ठीक है। तो अगर मैं रन करता हूँ इस वाले को, इस वाले को अगर मैं रन करता हूँ तो ये क्या देगा मेरे को, एरर दे रहा है, राइट। लेकिन इसको वाले को रन करूंगा तो ये मेरे को क्लीन रिजल्ट देगा, ठीक है। तो ये है कि इसमें इंडेंटेशन का रोल है, ठीक है। अब आज बात करते हैं आगे else के बारे में, ठीक है। अभी हमने बात करा if कि if है ना, if कोई स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है, तो इसके अंदर कोई स्टेटमेंट रन करेगा, राइट। अगर कोई कंडीशन ट्रू है तो उसके अंदर क्या रन करेगा, एक स्टेटमेंट रन करेगा, नहीं तो क्या होगा, else, ठीक है। else के अंदर क्या स्टेटमेंट होगा, ठीक है, राइट। तो अगर ये ट्रू है तो ये वाला स्टेटमेंट रन करेगा, नहीं तो फॉल्स है तो ये वाला स्टेटमेंट रन करेगा, ठीक है। ये दो चीज़ हमें क्लियर है, if and else. अब बात करते हैं elif के बारे में। किसके बारे में, elif के बारे में। Elif क्या है, तो elif keyword in Python is a way of saying if the previous condition were not true. अगर ये कंडीशन ट्रू नहीं है, पिछले वाला कंडीशन ट्रू नहीं है, देन ट्राई दिस कंडीशन. यानी कि एक कंडीशन ट्रू नहीं है तो क्या करो, इसमें हम दे रहे हैं कि ठीक है पहला कंडीशन ट्रू नहीं है कोई बात नहीं, तो दूसरा कंडीशन पकड़, ठीक है, तो दूसरा कंडीशन चेक कर, पहला कंडीशन छोड़, ठीक है। और अगर वो कंडीशन भी ट्रू ट्रू नहीं है तब क्या कर, फॉल्स रिटर्न, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या करा, if elif का यूज होता है जब हमें क्या करना हो, एक और कंडीशन देनी हो उसके अंदर, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे है if A is thirty three है और बी भी क्या है, थर्टी थ्री है। हमने कहा if B is greater than A, अगर बी क्या है, बड़ा है ए से, तो प्रिंट करो ये, ठीक है। Elif अगर ये कंडीशन नहीं है, ये कंडीशन ट्रू नहीं है, ये कंडीशन फॉल्स है, लेट्स सी मैं क्या करूँ, अगर ये कंडीशन फुल है, फॉल्स है, तो एक और कंडीशन तू चेक कर, that is a elif condition, ठीक, चेक कर क्या ए बराबर है बी के, अगर ए बड़ा नहीं है बी के तो क्या ए बराबर है बी के, अगर ए बराबर है बी के तो ये कंडीशन रन कर देते, ठीक है। तो ऐसे हो गया। तो यहाँ पे अगर जब हम इसको रन करेंगे तो क्या होगा, A and B are equal. तो क्योंकि पहला स्टेटमेंट क्या था, फॉल्स था, ठीक है, पहला स्टेटमेंट हम सेटिस्फाई नहीं कर रहे थे कंडीशन, तो क्या करा इसने दूसरा कंडीशन चेक करा और दूसरे कंडीशन का रिजल्ट दिया, ठीक है। तो ये हम elif का यूज करते हैं। अब else भी है साथ में, ठीक है, कि if if भी काम नहीं आया, elif भी काम नहीं आया, ठीक है, if भी नहीं हुआ, elif भी नहीं हुआ, तो जब दोनों ही कंडीशन नहीं काम हो रहा है तो कुछ नहीं है, जब मतलब कोई भी कंडीशन दिया वो सक्सेसफुल नहीं हो रहा है तो लास्ट में क्या करेगा, else ब्लॉक को रन कर देगा, ठीक है। अगर हमारे दिए हुए सारे स्टेटमेंट्स कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं हो रहा है तो क्या करेगा वो फॉल्स वाला जो स्टेटमेंट है वो रन करेगा। Else condition, else keyword catches anything which is caught by the preceding condition, यानी हमने जो भी कंडीशन दे रखा है उसने अगर नहीं पकड़ा उस चीज़ को तो फिर वो कंडीशन कहाँ हैंडल करेगा, else हैंडल करेगा। जैसे कि यहाँ पे ए है और बी है, ठीक है, तो यहाँ पर चेक करा कि if बी बड़ा है ए से, ठीक है, तो ये रन कर दो, ठीक है। लेकिन अगर नहीं है तो फिर एक चेक करो कि क्या बराबर है, बराबर भी नहीं है तो ये रन कर दो। अभी दोनों ही कंडीशन नहीं है तो फिर ये कर दो, else कर दो, ठीक है। यानी कि दोनों ही कंडीशन अगर ट्रू नहीं है तो क्या करो, else को रन करो। तो इसको जब रन करेंगे तो क्या आएगा, A is greater than B, that is the कि मतलब इन दोनों कंडीशन का ही वो करेक्ट नहीं था, तो इसीलिए क्या करा, उसने तीसरा कंडीशन रन कर दिया, ठीक है। I guess आपको क्लियर होगा। अब बात करते हैं शॉर्ट हैंड if की, ठीक है। Short hand if, short hand क्या होता है? शॉर्ट हैंड यानी कि समझ में आया ही होगा कि छोटा है ना, short hand short. If you have only one statement to execute, ठीक है, आपको सिर्फ एक ही स्टेटमेंट है जो आपको एग्जीक्यूट करना है। You can put it in on the same line as if statement. तो आप क्या कर सकते हैं, इसको एक ही लाइन में लिख सकते हैं। जैसे कि अगर आपके पास एक ही स्टेटमेंट है एग्जीक्यूट करने को तो आप एक ही लाइन में लिख सकते हैं। जैसे कि if A is greater than B then print this. अगर सिर्फ एक ही कंडीशन है मेरे पास कि अगर है तो प्रिंट कर दो, बस बात खत्म, और कुछ नहीं, ठीक है। तो उसमें क्या करेंगे, हम सीधा शॉर्ट हैंड का नोटेशन का यूज़ कर सकते हैं जो कि ये है, ठीक है। तो ऐसे करके हम लिख सकते हैं। साथ में शॉर्ट हैंड if else भी हम लिख सकते हैं, ठीक है। तो शॉर्ट हैंड if else भी ऐसे काम करता है क्या, ए बड़ा है, ए है बी है, प्रिंट ए अगर क्या है, A is greater than B है, ठीक है। अगर ए बड़ा है तो प्रिंट क्या करो, ए, ठीक है। अगर नहीं है तो else क्या करो, प्रिंट बी, ठीक है। एक ही लाइन का एग्जीक्यूशन है, ठीक है, वन if या फिर वन else. तो हम एक लाइन में ऐसे लिख सकते हैं कि क्या करो, प्रिंट ए कर दो अगर वो बड़ा है, नहीं बड़ा है तो क्या करो, else वाला स्टेटमेंट कर दो, सिंपल है। बात करते हैं एंड कंडीशन की, ठीक है। एंड कंडीशन का यूज़ करते हैं तो एंड बेसिकली हमारे पास ऑपरेटर की तरह यूज होता है, ठीक है। कंबाइन करते हैं हम conditionals को कि and keyword is a logical operator. क्या है, लॉजिकल ऑपरेटर। याद करो जब हमने लॉजिक ऑपरेटर्स के बारे में पढ़ा था तो हमने कई तरह के ऑपरेटर्स पढ़े थे, उसमें एक लॉजिकल ऑपरेटर्स था। तो it is use to combine conditional statement. हम क्या करते हैं, दो कंडीशनल स्टेटमेंट्स को कंबाइन करने के लिए भी यूज़ करते हैं, ठीक है। जैसे कि ए दे रखा है, बी दे रखा है, सी दे रखा है, ठीक है, तीन वेरिएबल्स दे रखे हैं। कह रहा है कि चेक करो if A is greater than B, हमें चाहिए क्या कि हमें करना कि ए बी से बड़ा हो, ठीक है, और सी भी क्या होना चाहिए, बी से बड़ा। तो हमारे पास दो स्टेटमेंट्स है, दो के लिए हम दो के लिए हम क्या करेंगे, दो if condition लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो एंड कीवर्ड हमें उसमें हेल्प करता है क्या कि if A is greater than B, ठीक है, एक condition, and C is greater than A, ठीक है, एक दूसरा कंडीशन, ठीक है। ये दोनों कंडीशन है तो फिर प्रिंट करो कि बोथ कंडीशन आर ट्रू, यानी कि ये भी ट्रू है और ये भी क्या है, ट्रू है। तो क्या करो, इसके अंदर का जो भी स्टेटमेंट है उसको रन कर दो, ठीक है। एंड वाले में एक चीज ध्यान रखना कि ये तभी रन होगा जब दोनों कंडीशन क्या हो, ट्रू हो, ठीक है। यानी कि if के अंदर में दो कंडीशन है तो दोनों ट्रू होगा तभी ये पूरे का वैल्यू क्या होता है, ट्रू होता है, है ना। If condition कब रन करता है, if condition तब रन करता है जब ये कंडीशन यहाँ पे दिया हुआ क्या है, ट्रू है, ठीक है। तो ट्रू के अंदर क्या है, दो कंडीशन है, तो यहाँ पे चीज ध्यान रखना कि ट्रू एंड ट्रू होगा तभी ट्रू देगा, ठीक है।
उसके अलावा कोई भी है, जैसे ट्रू और फॉल्स होगा तब भी ये क्या रिटर्न करेगा, फॉल्स रिटर्न करेगा। फॉल्स एंड ट्रू होगा तब भी क्या रिटर्न करेगा, फॉल्स रिटर्न करेगा। एंड फॉल्स एंड फॉल्स रहेगा तब भी क्या रिटर्न करेगा, फॉल्स रिटर्न करेगा। तो एंड कंडीशन के लिए ये ध्यान रखना कि जो दोनों कंडीशन जब ट्रू होगा तभी ये इफ वाला कंडीशन चलेगा, नहीं तो किसमें चला जाएगा, वो else वाले कंडीशन में चला जाएगा। गॉट इट? तो इसको जब हम रन करेंगे तो हमें निकलेगा बोथ कंडीशन आर ट्रू, ठीक है। बात करते हैं और कंडीशन की, तो जैसे हमारे पास एंड था वैसे ही यहाँ पे क्या है और कंडीशन भी है, और भी एक क्या है लॉजिकल ऑपरेटर है जिसको हम यूज़ करते हैं। तो इसमें भी, इसमें भी केस क्या है कि ट्रू और ट्रू, ठीक है, ट्रू और ट्रू है तो ट्रू देगा, ठीक है, ट्रू और फॉल्स है ना तो भी क्या देगा, ट्रू देगा, फॉल्स और ट्रू तब भी क्या देगा हमें, ट्रू देगा, एंड फॉल्स और फॉल्स तो फॉल्स, ठीक है। यानी कि इन दोनों कंडीशन में से, दो कंडीशन है, दोनों में से अगर कोई एक कंडीशन भी क्या होता है ट्रू होता है तो ये रन करेगा। कोई एक कंडीशन भी क्या है ट्रू है तब ये इफ वाला कंडीशन रन करेगा, नहीं है तो else वाले कंडीशन में चला, ठीक है। इसका यूज और का यही यूज है हमारे पास, ठीक है। तो एंड हो गया और हो गया, और एक और है नॉट, ठीक है। Not keyword is a logical operator is use to reverse the result of a conditional statement. तो हम क्या करते हैं बेसिकली कंडीशनल स्टेटमेंट के जो रिजल्ट है उसको रिवर्स करने के लिए यूज करते हैं। जैसे कि ए दे रखा है, बी दे रखा है, कह रहा है if A if not A is greater than B, कह रहा है कि A is greater than B है, ठीक है। तो ये कंडीशन क्या है, इस केस में क्या है, फॉल्स है, ठीक है। इस कंडीशन क्या है, इस केस में फॉल्स है, ठीक है। बी बड़ा है ना, ए तो छोटा है, तो क्या करें इफ नॉट, अगर नहीं है, ठीक है, ये नहीं है तो क्या करो, रन करो। तो इसको बेसिकली हम रिवर्स करने का यूज करें, यानी कि अगर ये कंडीशन गिवन है फॉल्स है तो नॉट क्या करेगा, इसको ट्रू करेगा, ठीक है। और अगर यही ट्रू होता तो नॉट क्या कहता है इसको कि नहीं, ये फॉल्स है, ठीक है। तो इफ नॉट ए बी, यानी कि यहाँ पे जो भी कंडीशन है उसका रिवर्स ये नॉट कर देगा, ठीक है। क्या करेगा, उसका रिवर्स कर देगा, ठीक है। तो if not A and B, ठीक है, यानी कि ये अगर ये फॉल्स नहीं है, नॉट यानी कि फॉल्स नहीं है ये, ठीक है, तो ये पूरा ये यहाँ से यहाँ तक क्या हुआ, इसको ट्रू बना देगा, ठीक है। और ट्रू बना गया तो इफ के साथ ट्रू स्टेटमेंट है तब ये क्या करेगा, ये रन करेगा, ठीक है, जो कि A is not greater than B है, ठीक है। अब एक और चीज जो है nested if else condition, nested if else condition, ठीक है। You can have if statement inside if statement, this is called nested if statement, ठीक है। यानी कि इफ स्टेटमेंट के अंदर ही एक और इफ स्टेटमेंट हो तो इसको कहते हैं क्या है, नेस्टेड इफ स्टेटमेंट, ठीक है। तो ऐसे कई सारे हम इफ स्टेटमेंट के अंदर इफ स्टेटमेंट रख सकते हैं। जैसे कि क्या है, एक्स दिया हुआ है 41, ठीक है। अब क्या कर रहा है, if x is greater than 10, अगर 10 से ऊपर है तो क्या करो, प्रिंट एबव 10, ठीक है। तो ये ट्रू है तब ये क्या करते हैं, else वाला स्टेटमेंट रन कर दिया, ठीक है। अब इसके बाद एक और कंडीशन दे रहा है कि if x is greater than 20, अगर क्या है x ग्रेटर देन ट्वेंटी है तब क्या करो, print and also above twenty, ठीक है। और अगर नहीं है इससे ग्रेटर देन तो क्या करो, but but not above twenty. तो यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से दो स्टेटमेंट प्रिंट हुआ कि एक तो एबव टेन है, ठीक है, बट क्या है एबव ट्वेंटी भी है, है ना, तो एबव ट्वेंटी भी है या हो सकता है बिलो ट्वेंटी हो, ठीक है। तो हमने दो कंडीशन चेक करा कि एबव टेन है या नहीं और एबव ट्वेंटी है या नहीं, ठीक है। तो ऐसे कंडीशंस के लिए हम क्या करते हैं, nested if else condition use कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसे हम नेस्टेड if else condition भी यूज करते हैं, ठीक है। एक और है पास स्टेटमेंट, ठीक है। पास स्टेटमेंट का यूज क्या करते हैं, मान लिया जो हमारा इफ कंडीशन है, if, if के साथ कोई कंडीशन, ठीक है, तो ये तभी रन करेगा जब इसके अंदर कोई स्टेटमेंट होगा, यानी स्टेटमेंट होना ही चाहिए, वरना ये क्या करेगा, एरर देगा, ठीक है। If statement can not be empty, if statement कभी भी एम्प्टी नहीं हो सकता है। If but if you for some reason have an if statement with no content, यानी कि तुम्हारे पास मान लो कोई इफ स्टेटमेंट है जिसके अंदर कंटेंट नहीं है, या अभी तुम कंटेंट नहीं लिखना चाहते हो, बाद में लिखना चाहते हो, ठीक है, तो क्या करते हो, बस सिंपल एक पास स्टेटमेंट लिख दो बस, ताकि एरर ना मिले। जैसे कि इफ ये है और बी है, कह रहा है कि if B is greater than है, अगर बी ग्रेटर देन ए है तो मैं सोचा कि बाद में कुछ लिखूंगा, हाँ मैं बाद में कुछ प्रोग्राम लिखूंगा, मुझे कुछ शायद बाद में कुछ प्रिंट कराना होगा, या बॉस ने अभी तक बताया नहीं कि क्या प्रिंट करना है अगर बड़ा है तो, ठीक है। तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, पास स्टेटमेंट का यूज़ करेंगे, तो पास स्टेटमेंट क्या करेगा, हमें कोई भी एरर थ्रो नहीं करेगा, ठीक है। तो जब इसको रन करेंगे तो देखो कोई रिजल्ट नहीं मिल रहा है, लेकिन अगर मैं इसको हटा दूँ और आप रन करो तो क्या करें, इनकम्प्लीट इनपुट, ठीक है। तो इसके लिए हमें क्या देना पड़ता है, पास स्टेटमेंट देना पड़ता है, ठीक है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया हो, समझ में आया हो सारी चीज़ें। अगर समझ में आई है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना, ठीक है। Thank you.